नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एमपी पुलिस कांस्टेबल के रिजल्ट के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको पुलिस कांस्टेबल का रिजल्ट चेक करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको एमपी पुलिस कांस्टेबल का रिजल्ट चेक करना है। तो आपको बता दें, रिजल्ट चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहां पर आपको सर्च करना है education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है education India live dot com. Google में ये सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहां पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे MP Police Result 2024। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहां पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे MP police result 2024 direct link. आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहां पर सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन नंबर इस बॉक्स के अंदर फिल करने हैं। एप्लीकेशन नंबर को फिल करने के बाद यहां पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को फिल करना है। उसके बाद यहां पर आपको मदर नेम के पहले वाले टू कैरेक्टर्स फिल करने हैं और यहां पर आपको उसके बाद फिल करने हैं अपने आधार कार्ड के लास्ट फोर डिजिट। जो भी आधार कार्ड के लास्ट फोर डिजिट है उसको यहां पर कुछ इस प्रकार से फिल कर देना है। उसके बाद ये कैप्चा कोड यहां पर फिल करना है। कैप्चा कोड में आपको क्या करना है, कैप्चा कोड में आपको जो भी ऐड या सब्सट्रैक्शन देखने को मिल रहा है उसे कर लेना है और सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपका रिजल्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर आपको अपने बारे में बेसिक डिटेल देखने को मिलेगी, उसके ठीक नीचे यहाँ पर आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा, जिसमें यहाँ पर आपको क्वालिफाइड या फिर नॉट क्वालिफाइड देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप एमपी पुलिस कांस्टेबल का रिजल्ट चेक कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोज और ऐसी ही जानकारियां सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।